Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. So friends, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। If you are from 22 to 2019 batch, Infosys Wipro TCS onboarding started हो चुकी है। बहुत ही जल्दी आप सभी की ज्वाइनिंग आने वाली है। क्या मिस्टेक्स नहीं करनी है, ट्रेनिंग के लिए कैसे प्रिपेयर करना है, एग्जाम डॉक्यूमेंट्स। आपने TCS ITP exam में अप्लाई किया है, विप्रो फेज थ्री में कोई भी एग्जाम का लिंक नहीं आया है। और आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको एग्जाम का लिंक आया है तो प्लीज़ नीचे comment section में मेंशन कीजिए कि आपकी एग्ज़ाम कब हुई है या आपने एग्ज़ाम कब दी है। ज्वाइनिंग बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाली है, प्रिपरेशन स्टार्ट करना है। प्रिपरेशन से मेरा मतलब है डॉक्यूमेंट्स, सारी चीज़ें जो कि मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। So let's start the video. One of the most important point before starting the video, on our channel online learning we provide the latest opportunities update as well as the latest important updates uh, related to some of the top MNCs. So आप हमारा चैनल विजिट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, ये आपको ज़रूर हेल्पफुल रहेगा। सबसे पहले बात करूंगा कि TCS की अगर ऑफर लेटर आने की बात की प्रोसेस नहीं पता है तो ये सारी चीज़ें देख लीजिएगा, ये आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है इस प्लेलिस्ट में, क्योंकि ये प्लेलिस्ट जो मैंने बनाई है ये स्पेशली 22 बैच से लेके 2019 बैच के लिए है। ILP क्या होता है, ILP से लेके ऑफर लेटर तक की जर्नी क्या होती है, इसमें सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। तो प्लीज़ इस वीडियो को चेक कर लीजिएगा जिससे कि आपको कोई भी आगे डाउट ना हो। चलिए बात करते हैं दूसरी बात पे। आप मुझे सबसे पहले comment section में बता दीजिए कि आपको ITP और विप्रो फेज थ्री की लिंक आई है। अभी तक बहुत सारे कैंडिडेट्स से मेरी बात हुई है, उन्हें कोई भी एग्जाम की लिंक नहीं आई है इससे रिलेटेड। तो मेरा आप सभी से एक ही सजेशन है, आपने अप्लाई किया, अब लिंक आ रही है नहीं आ रही है उसका तो हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि वो तो हमारे हाथ में नहीं है। कंपनी को जब रिक्रूटमेंट करनी होगी कंपनी करेगी। तो उससे अच्छा है कि हम ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ में अप्लाई करते हैं जहाँ पर सैलरी भी अच्छी खासी हमें मिले और हम यहाँ पर बहुत अच्छे से इसमें वर्क कर सकें। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि बहुत सारी N number of job opportunities मैं आपके लिए डेली बेसिस पे अपडेट करता हूँ। तो नौकरी डॉट कॉम पे अ, अप्लाई करने से अच्छा है कि यहाँ पर अप्लाई करें। इसी के साथ साथ बहुत सारे कैंडिडेट्स बोलते हैं कि कोई भी जॉब अपॉर्चुनिटी उन्हें मिल जाती है, उसमें लिखा रहता है any graduate any batch can apply. तो हम ये सब चीज़ें हमारे चैनल पे मेंशन नहीं करते हैं, हम बैचेस का भी मेंशन कर देते हैं। तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, आप सभी के सपोर्ट की ज़रूरत है जिससे कि आप अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी में लग जाएं, अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी, एक वेरीफाइड जॉब अपॉर्चुनिटी में आप अप्लाई कर सकें। सबसे बड़ी बात है क्या ट्रेनिंग एग्जाम डॉक्यूमेंट्स के लिए प्रिपेयर करना रहेगा, उसके लिए आपको नोटपैड पे समझा देता हूँ। सबसे बड़ी बात है कि सबसे पहले अब क्या हो रहा है, अगर आपने मतलब कुछ कंपनीज का रहता है जैसे TCS का रहता है कि भैया एग्जाम लेंगे, CPA होगी, इंसेंटिव की होगी, उसके बाद ज्वाइनिंग और सारी चीज़ें, पर मोस्ट प्रोबेबली कंपनी की ट्रेनिंग होती है उसके बाद एग्जाम होती है। तो सबसे पहले अपने जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है, उसे तैयार रखिए, जो जो भी आपको कंपनी ने बोला है। दूसरा, आप सिलेक्ट कर लीजिए कि आपको किस कंपनी में जाना है।
If you have a multiple offers, क्योंकि फिर आखिरी में ऐसा नहीं होना चाहिए कि मिसमैच हो रहा है, गैप हो रहा है, ये ध्यान रखिए। और तीसरी सबसे बड़ी बात आती है कि ऑन बोर्डिंग के लिए आप रेडी रहिए। ऑन बोर्डिंग के लिए या फिर अगर मान लीजिए ज्वाइनिंग के लिए, ज्वाइनिंग के लिए अभी कोविड बिल्कुल मतलब ऐसा नहीं है, ज़्यादा भी नहीं है, तो कंपनी आपको बुला सकती है। तो रिक्वेस्ट यही है कि यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि अगर फिजिकल लोकेशन पे भी जाना पड़ा तो उसके लिए तैयार रहिए, अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लीजिए, कोरा पे देखिए, सीनियर्स से पूछिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं इन्फोसिस, Wipro TCS और और कंपनीज के बारे में बताऊं कि कैसी ट्रेनिंग की एग्जाम होती है, comment section में कमेंट करके बताएं, जिससे कि ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके और उन्हें हेल्प मिल सके। वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा, ये सारी मिस्टेक्स मत कीजिएगा, ध्यान रखिएगा, अभी से प्रिपेयर हो जाइए, बाद में दिक्कत नहीं आएगी। Thanks for watching the video.